मैं उदित, आपका SEO coach for this SEO training course. Course के बारे में बताने से पहले मैं अपने बारे में बताना चाहूँगा। 2009 में मैंने एमबीए कंप्लीट किया था मार्केटिंग में। उसके बाद 2009 से लेकर 2014 तक मैंने तीन डिफरेंट कंपनीज में अंडर SEO डोमेन काम किया है। 2012 में मैंने अपना institute expert training institute open किया था, जिसकी आज दो ब्रांचेज हैं, एक दिल्ली के अंदर रोहिणी में है और दूसरी विकासपुरी के अंदर है। पिछले पाँच साल से मैं अपनी SEO कंपनी रन कर रहा हूं, जिसका नाम है Digital Udit डॉट कॉम। इस SEO Course के अंदर हम बात करेंगे डिफरेंट एस्पेक्ट्स की, जिसमें पहला है कि SEO होता क्या है, SEO कैसे काम करता है, SEO करने का क्या फ़ायदा होता है, कौन-कौन SEO Course कर सकता है, SEO और पीपीसी में क्या डिफरेंस होता है, गूगल कैसे काम करता है, सर्च इंजन्स कैसे काम करते हैं। तो वो सब चीज़ें हम अपने फर्स्ट मॉड्यूल में डिस्कस करेंगे। Moving on to second module, हम डिस्कस करेंगे कि अगर SEO अच्छा करना है तो वेबसाइट कैसी होनी चाहिए, डोमेन कैसा होना चाहिए, होस्टिंग कैसी होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं कि आपका SEO कैसा होगा। Moving on to third module, हम बात करेंगे कीवर्ड्स की। तो keywords one of the most important factor है SEO का। अगर आप करेक्ट कीवर्ड लेते हो तो ट्रैफिक भी करेक्ट आता है, अगर रॉन्ग कीवर्ड लेते हो तो ट्रैफिक भी रॉन्ग आता है। तो कोई भी नहीं चाहेगा कि उसकी वेबसाइट पर ट्रैफिक तो आए लेकिन वो कन्वर्ट ना हो। उसके लिए हमें करेक्ट कीवर्ड फाइंड करने होते हैं। तो हम वेरियस टूल्स को यूज़ करके पहले कीवर्ड रिसर्च करते हैं, फिर कीवर्ड सिलेक्शन करते हैं, देन उसको वेबसाइट में प्लेस करते हैं in different sections, like heading में डालते हैं, कंटेंट में डालते हैं, टाइटल में डालते हैं, डिस्क्रिप्शन में डालते हैं, ब्रेड क्रम्स में भी डालते हैं। तो बहुत सारी जगह होती है जो मैं आपको बताऊंगा। और कीवर्ड प्लेसमेंट हम दो डिफरेंट साइट्स में करेंगे, एक स्टैटिक विद कोड वाली और एक वर्डप्रेस विदाउट कोड वाली। तो दोनों के अंदर आपको अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। अगर कोई भी वेबसाइट आपको करने को मिलती है SEO के लिए तो आपको दोनों में आता हो। Okay, then moving on to next module, हम करेंगे on page SEO. On page के अंदर हम रोबोट्स डॉट टीएक्सटी क्या होता है, साइट मैप क्या होता है, साइट मैप के दो पार्ट हैं, एक्सएमएल साइट मैप क्या होता है, एचटीएमएल साइट मैप क्या होता है, इंटरनल लिंकिंग किसको बोलते हैं, एक्सटर्नल लिंकिंग कैसे करते हैं, फिर कैनोनिकलाइजेशन क्या होता है, ये सब चीज़ें हम ऑन पेज के अंदर डिस्कस करेंगे। Moving on to next module, हम करेंगे ऑफ पेज SEO, जिसको हम Link Building और बैकलिंक क्रिएशन भी बोलते हैं। अब जो Link Building है उसको करने के क्या तरीके हैं, कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं, कैसे की जाती है, वेबसाइट्स कहाँ से ढूंढेंगे हमको करने के लिए, तो वो वेबसाइट्स कैसे सर्च करते हैं, फिर वे ऑफ डूइंग क्या होता है, ओके, फिर quality, authority, relevancy, do follow no follow links, वो सब चीज़ें जो उसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं वो हम सब अपने कोर्स के अंदर डिस्कस करेंगे। और जितनी भी टेक्निक्स होती हैं वन बाय वन डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकली। ओके, देन हम मूव अहेड करेंगे अपने नेक्स्ट मॉड्यूल में, जिसका नाम है पेज स्पीड। तो पेज स्पीड गूगल का मोस्ट इंपॉर्टेंट रैंकिंग फैक्टर बन चुका है 2020 के अंदर। तो अगर आपकी वेबसाइट बहुत अच्छी है, SEO भी आप अच्छा कर रहे हो, ऑन पेज भी अच्छा, ऑफ पेज भी अच्छा, लेकिन स्पीड अच्छी नहीं है, मोबाइल की यूजेबिलिटी अच्छी नहीं है, मतलब आपकी स्पीड भी एक फैक्टर है, लेकिन अगर आपकी स्पीड अच्छी है लेकिन यूज़र जब आपकी वेबसाइट ब्राउज़ करता है तो वो उसको कन्वीनियंट नहीं लगता, वो पेजेस को नेविगेट नहीं कर पाता, वो कंटेंट बहुत छोटा होने की वजह से रीड नहीं कर पाता, बहुत सारे जो क्लिकेबल चीज़ें हैं वो क्लिक नहीं हो रही, तो बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं जो हमें चेक करने हैं। तो ये सब चीज़ें चेक कहाँ से करेंगी कि वेबसाइट में क्या इशू है क्या नहीं है, कौन से ब्राउज़र में कंपेटेबल है किसमें नहीं है, तो ये हमें मैनुअली चेक करना पड़ता है। नहीं तो वेबसाइट के बहुत सारे एरर्स, ठीक है ना, ये गूगल का ही एक फ्री टूल है जो हम करेंगे जिसका नाम है गूगल सर्च कंसोल। तो ये भी हमारे कोर्स का एक मॉड्यूल है। गूगल सर्च कंसोल के अंदर जितने भी फीचर्स होते हैं वन बाय वन हम सारे यूज़ करेंगे और आपको एक एक की रेलिवेंस बताऊंगा क्या होती है और आप उसको कैसे यूज़ कर सकते हो अपनी वेबसाइट को और इम्प्रूव करने के लिए, उसका SEO इंप्रूव करने के लिए, तो वो सब चीज़ें हम कवर करेंगे। वेब मास्टर के अंदर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जैसे कि मैंने बताया कि हम ऑफ पेज SEO में Link Building करते हैं। तो जब हम Link Building करना शुरू करेंगे तो जितनी भी साइट्स पे हम करेंगे वो सब साइट्स गूगल हमें अपने वेब मास्टर में दिखाना शुरू कर देगा। अब एक ऐसा स्टेज आता है कभी-कभी आपकी जो SEO साइकिल है उसके अंदर कि आपकी वेबसाइट जो कि बहुत अच्छा रैंक कर रही थी, सडनली वो रैंकिंग में डाउन हो जाती है। तो अब सडनली रैंकिंग में डाउन हो जाती है तो जो गूगल है एकदम ऊपर दिखा रहा था फिर एकदम नीचे कर दिया, तो उसका क्या रीज़न हो सकता है? तो उसका रीज़न कुछ भी हो सकता है कि गूगल ने कुछ नया अपडेट किया होगा अपने जो सर्च इंजन है, सर्च इंजन जो है वो फ्रिक्वेंटली अपडेट करता है Google with regard to the user. तो यूज़र को बेटर एक्सपीरियंस देने के लिए, यूज़र को जो पहले प्रॉब्लम्स आ रही थी सर्च इंजन से, जो वो सेटिस्फाई नहीं हो पा रहा था, उसको रेलिवेंट रिजल्ट्स नहीं मिल रहे थे, तो उसको इम्प्रूव करने के लिए गूगल अपने सर्च इंजन को अपडेट करता रहता है। तो जो नई गाइडलाइंस गूगल निकालता है उसको बोलते हैं एल्गोरिदम्स। एल्गोरिदम्स मतलब सेट ऑफ रूल्स। तो वो जो सेट ऑफ रूल्स हैं वो विद टाइम चेंज होते रहते हैं। तो हो सकता है कि उसकी वजह से आपकी वेबसाइट की रैंकिंग में ड्रॉप आ जाए, तो उसके लिए फिर आप अपनी वेबसाइट को ऑडिट करते हैं। तो ऑडिट के भी आपको टूल्स बताऊंगा कैसे करते हैं, कौन-कौन से पॉइंट्स होते हैं जो हमें चेक करने होते हैं। तो मेनली दो चीज़ें होती हैं, एक होती है ऑन पेज SEO, एक होती है ऑफ पेज SEO। तो ऑन पेज SEO के अंदर हम चेक कर सकते हैं टूल से, और मेनली जो मेरे एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ कि जो मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है हमारी वेबसाइट डाउन जाने की जो रीज़न होता है मेन, वो होता है link building, backlink creation जो हम करते हैं उसमें बहुत सारे लिंक्स होते हैं जो जब हमने करे थे तब तो बहुत वैल्यूबल थे, रैंक भी आ गई, लेकिन क्योंकि गूगल ने अपना एल्गोरिथम चेंज कर दिया तो उसकी वजह से क्या होता है कि कई चीज़ों की वैल्यू जो पहले थी वो आज नहीं है। तो गूगल उसको कहता है कि ये चीज़ आप अपनी रिमूव कर लो क्योंकि इसको करने से अब मैं इसको नेगेटिव कंसिडर करूँगा। तो क्या होता है कि जो हमारे बैकलिंक्स हैं वो हमें एनालाइज करने पड़ते हैं कि कौन-कौन से लिंक्स जो हैं वो जो हमने बनाए थे जो गूगल ने अब मना कर दिया तो उसको हटाना पड़ता है। अब जब हम लिंक्स बनाते हैं तो हम देखते हैं कि साइट जिस पे हम बना रहे हैं वो हमारी साइट से रेलिवेंट है या नहीं, उसकी अथॉरिटी और हमारी अथॉरिटी के अंदर डिफरेंस देखते हैं कि उसकी अथॉरिटी कितनी हमारे से ज़्यादा है। तो ये चीज़ें हम चेक करेंगे जब हमारी वेबसाइट रैंकिंग में डाउन चली जाएगी। तो मतलब हम बैकलिंक एनालिसिस करेंगे, एक बैकलिंक रिपोर्ट बनाएंगे, फिर उसको एनालाइज करके डिसाइड करेंगे कौन सा लिंक रखना है, कौन सा हटाना है। तो वो जो रिपोर्ट है वो आपको वेब मास्टर नहीं देता, वेब मास्टर सिर्फ लिंक्स बताता है आपको। रिपोर्ट आपको या तो मैनुअली बनानी पड़ेगी, वो भी बताऊंगा कैसे बनाते हैं, नहीं तो आप कोई पेड टूल यूज़ करके वो रिपोर्ट ले सकते हैं। अगर आप पेड टूल यूज़ करेंगे तो बनी बनाई रिपोर्ट आ जाएगी, अदरवाइज़ वो रिपोर्ट बनाने में भी आपको हफ्ता पंद्रह दिन, अगर साइट बहुत बड़ी है और बहुत सारे बैकलिंक्स हैं, काफ़ी सालों से बन रहे हैं, तो आपको महीनों भी लग सकते हैं। तो अगर वो आप पेड टूल यूज़ करेंगे तो वो बहुत क्विकली हो जाएगा, आप स्ट्रेट अवे एनालाइज करके हटाने पे काम कर सकते हैं, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो उसके लिए हम पेड टूल यूज़ करेंगे सिर्फ बैकलिंक रिपोर्ट के लिए। लेकिन बैकलिंक रिपोर्ट आने के बाद उसको एनालाइज करने के बाद जब हटाना है तो वो प्रोसेस मैनुअल होता है, तो मैनुअल प्रोसेस बताऊंगा। लेकिन अगर मैनुअली अगर आप एक एक साइट को अप्रोच करके बोलोगे कि सर मैंने जो आपकी साइट पे लिंक बनाया था वो अगेंस्ट द गूगल गाइडलाइंस हो गया, तो काइंडली उसको रिमूव कर दो, तो कोई आपके मेल का रिवर्ट नहीं करेगा, तो हटाना बहुत मुश्किल होता है। तो उसके लिए गूगल ने एक टूल बनाया हुआ है जिसका नाम है डिसवो टूल। तो डिसवो टूल को यूज करके आप गूगल को बता सकते हो कि किस किस साइट से आपको SEO वैल्यू अभी तक जो मिल रही थी वो आपको अब नहीं चाहिए अपनी वेबसाइट के लिए। तो अगर आप उस वैल्यू को मतलब डिसोन करना चाहते हो, आप चाहते हो कि मतलब ये जो साइट मुझे वैल्यू दे रही थी ये मुझे नहीं चाहिए फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स, तो आप गूगल को बता सकते हो थ्रू डिसवो टूल। तो ये सब हम कवर करेंगे। फिर एक बहुत अच्छी चीज़ होती है गूगल में आ, करने के लिए जो बहुत कम लोग करते हैं अभी तक, उसको बोलते हैं स्ट्रक्चर डेटा मार्कअप, और उसको स्कीमा डॉट ओ आर जी भी बोलते हैं। ओके, तो क्या काम करता है वो, जैसे आपने बहुत सारी साइट्स गूगल में देखी होगी जिसमें स्टार रेटिंग आती है, प्राइस भी बाहर ही लिखा होता है, ठीक है। तो अगर कोई आर्टिकल है तो उसका ऑथर का नाम भी बाहर लिखा होता है, अगर कोई मोबाइल सर्च कर रहे हो तो उसके फीचर्स भी बाहर ही लिखे होते हैं, अगर कोई इवेंट सर्च कर रहे हो तो अपकमिंग इवेंट्स भी बाहर लिखे होते हैं। तो ये सब चीज़ों को स्कीमा बोलते हैं। तो जो स्कीमा है वो कैसे लगाते हैं, उसका क्या यूज़ है। अब जैसे नॉर्मल साइट है विदाउट स्कीमा, एक साइट है विद स्कीमा। तो विद स्कीमा में ऑब्वियसली कंटेंट ज़्यादा होगा, यूजर वहीं पे अट्रैक्ट ज़्यादा होगा। अब अट्रैक्ट होगा तो ऑब्वियसली क्लिक करेगा, क्लिक करेगा तो वेबसाइट पे ज़्यादा ट्रैफिक जाएगा। तो जितने ज़्यादा क्लिक्स बढ़ाओगे आप अपनी वेबसाइट में उतना आपका सीटीआर बढ़ता है। और सीटीआर डायरेक्टली इनडायरेक्टली एक SEO का फैक्टर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। गूगल जिसको कंसिडर करता है कि यूजर आपकी वेबसाइट जब देख रहा है तो क्लिक भी कर रहा है। फिर दूसरा फैक्टर होता है क्लिक कर रहा है तो वेबसाइट में स्टे भी कर रहा है, वेबसाइट में स्टे कर रहा है तो कुछ एक्शन भी ले रहा है। तो ये सब चीजें Google point to point consider करता है, उसके बेसिस पर रैंक देता है। ऐसे नहीं कि अगर सिर्फ क्लिक करा के ले जा रहे हो तो आप टॉप पे आ जाओगे, ऐसा नहीं है। क्लिक करा के ले जा रहे हो लेकिन यूजर स्टे नहीं कर रहा तब भी नेगेटिव इंपैक्ट आएगा, तो उसको बाउंस रेट बोलते हैं। तो ये सब चीजें हम कंसिडर करेंगे अपने कोर्स के अंदर सारी चीजें। तो उसके बाद जैसे मैंने आपको बोला कि हम हर चीज प्रैक्टिकल करेंगे और स्टैटिक और डायनामिक वेबसाइट को कंसिडर करते हुए करेंगे। तो स्टैटिक में हर चीज कोडिंग से होती है, लेकिन डायनामिक में हर चीज प्लगइन से होती है। तो वो कौन कौन से प्लगइन्स हैं जो हम ड्यूरिंग SEO यूज करेंगे वो सब चीजें कवर करेंगे। एक टूल मैंने आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बताया गूगल सर्च कंसोल। उसके अलावा जो मैं बात कर रहा हूँ कि आपको इमीडिएट रिपोर्ट चाहिए तो आप पेड टूल यूज कर सकते हो। तो SEO में कौन कौन सी चीज के लिए कौन कौन से पेड टूल यूज होंगे वो हम डिस्कस करेंगे। फिर बहुत सारी चीजें over the period of time SEO में होती हुई आ रही हैं और बहुत सारी चीजें अब लोगों ने एनालाइज कर लिया कि इसको करने से वैल्यू मिलती है और इसको करने से नहीं मिलती।
तो जिसको करने से वैल्यू मिलती है उसको हम गूगल रैंकिंग फैक्टर्स भी बोल सकते हैं। तो वो सब चीज़ें बताऊंगा कि कौन कौन सी चीज़ें आप इमीडिएटली करो जिससे आपको फायदा हो सकता है, और कौन कौन सी चीज़ें over the period of time Google ने एनालाइज करके बोले कि इनको नहीं करना, अगर इनको करोगे तो साइट पेनलाइज हो सकती है, तो उनको हम बोलते हैं ब्लैक हैट प्रैक्टिसेस। तो वो प्रैक्टिसेस भी बताऊंगा जो बिल्कुल भी नहीं करनी है, अवॉइड करनी है आपने, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो बेसिकली हमारे कोर्स के अंदर कवर होगी। तो हमारा जो फर्स्ट मॉड्यूल रहेगा इंट्रोडक्शन, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि SEO क्या होता है। गूगल के अंदर प्रैक्टिकली ओपन करके आपको दिखाऊंगा कि SEO के रिजल्ट्स कौन से होते हैं, पीपीसी के रिजल्ट्स कौन से होते हैं और अदर चीज़ें जो सर्च इंजन दिखाता है उनमें डिफरेंस क्या होता है। Okay, so see you in the next video. Thank you.